हर दूखा कहता है यू ना मरूँगा मैं जाके मालिक को नंगा करूँगा जो हमने अपने महापड़ाओं में लिया था उस महापड़ाओं के फैसले को लागू करते हुए पूरे देश के पैमाने पर ये जेल भरो सत्याग्रा ये तरह तरह के कारी करम लिये जा रहे है 2009 से जो एकता बनी जो संधर्ष का बिगुल बजा देश की तमाम केंद्रिये टेड़ुनी संगठन सरफ जो सत्ता के पिछलगुआं को छोड़के देश का तमाम मतूर संगठन आज एक जुठोकर सड़को पर उतर रहा है पिछले चार साल में रोजगार घट गया नए रोजगार बनाई नहीं रादर रोजगार घट गया लेकिन बेशर्मी के साथ उसका सरकारी दस्तावेजू में काल आर्थिख समीक्षा प्रकासित के आज शुनाथ पिनिस्टर ने प्रेसिडेंट का एड्रेस सारे पेपर में है रिपोर्ट हुआ क्या बल रहा है रोजगार अलि हम आउर चाई में जाने वाला है हाँ जरोर चाई में जाने वाला है किसको लिए आमने देश के एक प्रतीशत संपदा जो मज़ूर पाइदा करता है वो आपने दख्राव में यय लिया हमने इस प्रोसेस में देखा है कि यह सरकार, मोðी सर्कार, एंडिया सर्कार यह NTA सरकार तो मैं नहीं कहुँगा, मोधी खुद अपने आपको मोधी सरकार कहते हैं, जो जो मोधी सरकार है, वो जिस तरीके से पब्लिक सेक्टर को टेक्स नेस्ट करने में लगी हुई है, वो पब्लिक सेक्टर जो हर साल 2,00,00 क्रोड प्या डिवीडेंड इस सरकार को दे हो सकता था, लेकिन इतना हम आज जानते हैं कि तुम देश के अंदर इंकम पैदा करने के सोर्स कातम कर रहे हो, तुम बेरोजगार लोगों के संख्या लगातार पढ़ाते चले जा रहे हो, और इसके साती साथ, जो सत्तर साल में हुआ, तुम उनको बेच कर, उन पब्लिक स का, जो हमारे employees हैं, उनका बहुत बड़ा contribution है, आप उनके contribution को नकारने की कोशिश कर रहे हो, इसलिए ये बहुत जरूरी हो गया है, कि जो करमचारी ये मजदूर वर्ग है, वो अलग-अलग खेमे में रहकर कर संख्या नहीं कर सकता, समय की आवश्यक्ता ये है, कि हम सब एक joint platform पर आएं, संखर्श करें, तभी इस मोधी सरकार को हम पचार सकते हैं. लोगों को कल से ड्यूटी नहीं आना, और अब हम आठ महीने से बेरोजगार बैठे हैं, तो मैं मोधी जी से पूछना चाहती हूँ, कि आप अपने हर भाशन में और अभी बजट भी आने वाला है, तो आप उसमें सब बातों पर जोड देते हैं, कि युवाओं को रोजग और जब गवर्मेंट ड्रोल मॉडल नहीं अदा कर रही है, तो प्राइवेट सेक्टर को तो कौन ही कंट्रोल करेगा पर, वो एक सीरियस इशू है, वेजी जो है, वो गिर्ती चली जा रहे हैं, क्योंकि महंगाई ज्यादर अफ्तार से बढ़ रही है, और उसके साथ साथ क सूशल सक्यूरिटी फरल के बोर्ड़ लग रहे हैं, हम लोग कह रहे थे, कि जो हमारी उसको मजबूत करो, और जो कावर्ड नहीं है किसी भी सोशल सक्यूरिटी में, उनको कावरेज दो, लेकिन सरकार जो एक्जिश्टिंग सोशल सेक्यूरिटी स्कीम सें, उसी को तोडन में लग गई है तो जो है उसको छीनलो जिनको कुछ नहीं मिला उनको नहीं मिलना चाहिए यह एक पालिसी है थन में एकत्रित हुआ है विशेश करके भी हमारे जो प्रदानमंत्री डावोस सुट्जरलैंड गए थे वहां पर इस आफ डूइंग बिजनस के नाम पर ट्रेड के अंदर छूट देना लेबरलाइज करना और इंस्पेक्टर ऌज को कहतम करने के विशेश पर उन्होंने विशेश जोर दिया तो हम यह इगा चाहते हैं कि यह सरकार कि तरफ से लाइसेनस देने की प्रकृया को सरल किया गया है ओधार किया मालिकों के लिए और इंस्पेक्टरों का संस्थानों में जाना वर्जित कर दिया गया है यह साइंस्पेक्टर कारखानों में नहीं जा सकते संस्थानों में नहीं जा सकते हैं उसी का प्रणाम है कि जो भी बवाना में गटना हुई 20 तारिक को वहाँ पर मालिकों की तरब से सरयाम खुल अगर जाएंगे नी तो किस प्रकार से उनकी पालना हो रही है कानूनों की नहीं हो रही है वो कैसे चेकिंग की जाएगी जब मोदी सरकार हमारी सुनी नहीं है ठेके पे मजदूरों को रख रही है ठेके के मजदूरों को सही बेतन नहीं दे रही है इसकी बरकस को सही बेतन नहीं दे रही है जो करमचारी बिरोधी नीतिया है सरकार लगातार वो ला रही है तो ऐसी स्थिति में हम चाहते हैं सरकार स कि इस करमचारी विरोधियों नीतियों को बिलकुल हटा दिया जाए और जन्विरोधियों को हटा करके एक सही नीतिया जिस्से की करमचारियों को लाव हो वो नीतिया लागू की जाए किसी भी सूरत में तो कहीं भी तो कुछ भी तो नहीं दिख रहा है कि ये सरकार जो कहती हो करती हो बलकि वो ही सच दिख रहा है जो बीजेपी के अध्यक्ष ने कहा था कि हम से मत पूछो कि 15 लाक रुपए हम क्यों नहीं अकाउंट्स में जमा कराए वो तो चुनाव का जुम उससे दुगना, तिगना, चौगना सिर्फ प्रफगेंडा पे खर्च उता है नहीं तेलेगी, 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 नहीं तेलेगी झाल झाल